यह वो सिस्टेम जो सुबह मैंने आपको पताया था इसके अब नियू विंडर इंस्टॉल करनी है F9 बूट मेन्यू अभी इसके ओपर नियू विंडर इंस्टॉल कर रहे हैं तो इसलिए है यहां पर हमें हमें कंफर्म है कि हमारी सीडराइब जाएं वह 1 1 6वी की है क्योंकि हमने पहले देख थिये सिस्टम को ओन करके यह इसकी सी ट्राइब है यह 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 और ये यह द्रिलीट करके new partition बना अधरी और new window इंस्टॉल कर लेनी है system के उपर new करेंगे इसको we could not create a new partition यह error आ रहे है इसकी जो BIOS है वो change करके देखते हैं क्योंकि जो error आ रहे है इसकी BIOS जो है boot order में ठीक है device में अंटी भी शो हो रही है boot order lexicon disable करते है ठीक है जी और secure boot on करते है लेक्सी disable secure boot enable दो बारा अब दो बारे नेक्स करते हैं पार्टिशन जो है change किया है हमने अब पार्टिशन के रहे हैं कि बायोस में थोड़ी सेटिंग चेंज की है लेक्सी जो है डिसेबल किया है यूई एफ़ाइ मूर जो है एनेबल किया है अब भी पार्टिशन परने किया है इसको यह पार्टिशन भूम कर नहीं उपर वाली के रहने हैं इसे रहने है यह सिर्फ लेक्सी जो है फॉर्मेट कर लेंगे अनलोकेटिड वो फॉर्मेट जो है शो हो रहा था वो पार्टिशन सिर्फ बाइवस की जो सेटिंग यह वह भी आप से सिस्टम पर करके तो विंडोज इंस्टॉल कर सकते हैं इस सिस्टम में वायरेस बहुत जाद है उसी के वजह से जो हैं अब सिस्टम के उपर सोफ्टर स्वकेरा इंस्टॉल करनी है और ड्राइवर्स वकेरा वेल्कम बैक और अभी आपने देखा है कि यह सिस्टम जो है कंप्लीट रेडी कर लिया है इसकी बाइवस का मसला था इसकी वजह इसकी पार्टिशन नहीं हो रही थी आपने वीड वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बरवक्त मिलता रहे अपनी दुआउं में याद रखिएगा बहुत साई दुआउं के साथ तमाब देखने वालों को अला हाफीज